नमस्कर दोस्तों स्वागत यापका फार्मरोक्स के यूटूब एजूगिस्टन चेनल में तो आज के उड़ो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉलूशन के बारे में बात करेंगे जैसे कि सबसे पहला प्रॉब्लेम ये है कि हड्डिया जए वह काफी ज़्यादा कमजोर हो चुकी है तो उसके करन प्रॉब्लेम ये होता है कि जब भी कोई परसन चलता है तो हड्डियों में से कट-कट की आवाज आती है जो bonds होते हैं वो काफी weak हो गए होते हैं कि यहाँ पर जो हम वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से हड़िया देरे-देरे कमज़र होने लगती है मुलब कि हड़ियो के लिए जो जरूरी nutrients होते हैं जो जरूरी पोसक तत्व होते हैं वो आपको नहीं मिल रहे हैं और उसके करने हड़िया कमज़र हो रही है और उसमें से इस तरह से आवा जा रही है तो जब x-ray भी किया जता है तब भी पता चलता है कि आपकी हड़िया कमज़र हो चुकी है फिर osteoporosis के समस्या हो रही है जिससे healthy bonds होता है तो उसके अंदर जो pores होते है वो limited amount में होते है पर जब osteoporosis होता है तो हड़ियों के अंदर ये pores काफी ज़्यादा बन जाते है और pores काफी ज़्यादा बनने के कारण आपकी जो हड़िया है वो कमज़र होने लगती है वीक होने लगती है तो उसके लिए एक बहुत अच्छे medicine है जिसके बारे में हम study करने वाले है आज की वीडियो lecture में कि जिसका नाम है Caldechin Plus Capsule तो सीखते हैं detail में और ये सबी जो chapter से उसको cover करते है आज की वीडियो lecture के अंदर तो सुरुआत करते हैं सबसे पहले उसके basic information से तो ये ऐसा class का medication है कि जिसको हम nutritional supplements की category में include करते हैं और Caldechin Plus जो उसका brand name है कि जिसके अंदर अलग-अलग साज इतने nutrition का एक combination है तो यहाँ पे हम जो देख रहे हैं कि जो 7 nutrition उसके अंदर present है कि जो हड़ियों को मजबूत बनाने के लिए कुछ nutrition के कमी होती है पोसक तत्व के कमी होती है तो वो कमी को पूरा करके ये medication जो हो काफ़ी जदा आपको help देती है तो manufacture के हम बात करें तो mankind pharma उसके manufacture जो एक इंडिया की leading multinational pharmaceutical company है कि जिसकी head office जो हो मुंबई में है तो आपको ऐसे ही अच्छा लगता है बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना उनके उपचार के बारे में सीखना तो हमारी book भी available है कि या पर जो आप peak में देख रहे हैं उस तरह से multi-color printed book available है तो allopathic practice के लिए आप ये book purchase कर सकते हैं तो book की detail के लिए आप हमें ये दिये गए नंबर पर whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application भी download कर सकते हैं तो book को order करने के लिए जरूर से हमें ये दिये गए नंबर पर whatsapp करें तब आद है topic पे और समस्ते उसके uses के बारे में तो caldica and bloods जो है वो अलग-अलग medical conditions जैसे के एनेमिया है किसी को तो उसमें भी prescribe किया जाता है किसी को respiratory illness है फिर brain and spinal cord related disorders है kidney and heart related diseases है skin problem से hormonal disorder से immune system related problem है और specially जो आपके हड्यों के related जो problem है bonds related जो issues है उसमें इसको जो वो prescribe गी जाती है तो अब उसकी label की अच्छे से हम study करते है label को अच्छे से समझेते हैं सबसे पहले तो यहाँ पर हम देख रहे है label के अंदर तो यहाँ पर आप देखो तो calcitriol present है macabalamin है omega 3 fat acid जो है ethyl esters folic acid है calcimen boron उसके अंदर present है caldeca implant से उसका brand name हो गया एक जो strip रहती है उसके अंदर आपको 10 capsule मिल जाती है कि जो soft gelatin capsule है storage के हम बात करें light से protect करना है और 30 degree से calm temperature पे है उसको जो वो store करनी है तो blister pack के अंदर आपको 10 capsule जो वो मिल जाती है working के बारे में हम बात करें तो ये साथ जितने अलग-अलग nutrients का combination है जो एक टाप के supplements है और ये supplements क्या करते है जो nutritional deficiency है उसको पूरा करके अपना काम करता कि जिससे जो nutrients के कमी के करन जो आपको complications हो रहे है वो complications ये capsule को लेने के बाद solve हो जाते है dose की हम बात करें तो उसका जो एक usual dose रहता है regular dose रहता है वो एक capsule लेनी होती है per day और especially खाना खाने के बाद उसको ली जाती है पर धियान ये रखना है कि overdose में कभी भी उसको use ना करें कि एक capsule per day जितना उसका dose है तो ये dose में use करने चाहिए excessive dose में लेने से side effect and complications हो सकते है price की हम बात करें तो December 2023 के according to उसकी price around 160 रूपीज है तो एक capsule around 16 रूपे के आसपास पड़ेगी तो यहाँ पर मैं आपको फिर से reminder देना चाहूगा कि जो हमारी book है उसको आप जरूर से purchase कर सकते हैं बीमारिया और उनका उपचार disease and treatment तो यह book को order करने के लिए आप हमें दिये गए नंबर पे whatsapp कर सकते हैं और यह printed color book आप purchase कर सकते हैं कि जिसके अंदर detail में विपमारियों की जानकारी दी गई है और colorful diagrams के साथ colorful multi-color printed book आपको मिल जाएगी तो अब आद है topic प्योर समझते है side effects के बारे में तो अगर कोई high dose में लेता है और यह medication आपको suit नहीं करते तो कुछ side effects हो सकते हैं जैसे कि nausea vomiting जैसा feel करना कुछ लोगों को diarrhea हो सकते हैं anorexia यानि कि बूख कम हो जाना सिर्दर्द रहना वजन कम हो जाना कमजोरी जैसा feel करना bloating जैसा feel करना पेट में gas बनी है flatulence जैसा कोई person जो वो feel कर सकता है warnings के हम बात करें तो अगर किसी को caldekind की allergy है तो use ना करें जो अभी हमने 7 supplements की discussion की तो वो 7 में से किसी भी supplement के आपको allergy है तो इसको use ना करें फिर hyper calcemia का कोई patient है osteoporosis का कोई patient है फिर metastatic calcification का problem हो रहा है फिर kidney problems है cancer related कोई problem हो रही है अंडर्गोन सर्जरी है optic nerve damage हो रही है तो वो लोग उसको use ना करें या फिर एक बार आपके डॉक्टर की जरूर से सल्ला लेनी चाहिए कि orthopedic doctor की advice के बाद ही उसको जो है use करना चाहिए फिर आगे समझे calcification के बारे में pregnancy category तो pregnancy के दूर उसको use करना जो है वो safe है because कि जो anemia होता है या फिर कोई calcium related deficiency है boron related deficiency है तो वो treat हो जाती है ये tablet को ये capsule को लेने के बाद तो क्या होता है specially कि कई बार क्या होता है कि pregnancy के दौरान कुछ nutritional deficiency होती है जिसके करना बेबी की growth अच्चे से नहीं हो पाती तो गाएंग के लोकलोजिस्ट कई बार ये supplement भी prescribe कर सकते है so proper consultation के बाद ही आपको उसे use करना है because कई बार क्या है कि इसके drug drug interactions काफ है कि बहुत सारे medications के साथ ये drug drug interactions कर सकते है यहाँ पे जो हम ये list देख रहे है अगर इन में से कोई भी दवा आप ले रहे है तो उसके साथ कभी भी combination में caldecan plus को use ना करे फिर यहाँ पे एक दूसरा list है उसका तो अगर इन में से भी कोई आप medication ले रहे है तो भी ध्यान रखे कि ये दवा यो का combination कभी भी caldecan plus के साथ ना करे है कि मान लो किसी को blood pressure का problem है और उसको prescribe की गई है loss artan तो अगर आप loss artan ले रहे है तो same time पे caldecan plus को लेनी नहीं चाहिए दोनों का combination जो है वो नहीं बना सकते वरना दवाई की effects से इसे नहीं मिलती side effects हो सकते है फिर यहाँ पे एक और list है कि dexamethasone है कि मान लोगे कोई regular dexamethasone क्या उसका treatment चल रही है thyroid का pressure है और leo thyroxin ले रहा है तो कभी भी इनका combination जो है वो नहीं बनाना चाहिए फिर यहाँ पे एक और list है हमारे पास कि जैसे कि कोई phenytoin ले रहा है phenobarbital है, chloramphenicolab ले रहा है, infection हुआ है तो loomy, phloxacin को ले रहा है तो भी caldecan plus को same time पे नहीं ले सकते है मालब कि दोनों अलग अलग time पे लेना चाहिए कि मानलो कि यह आप morning में ले रहा है तो यह जो है उसको night में लेना या फिर साम को लेना सही रहेगा same time पे कभी भी यह medications को नहीं लेते हैं तो ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना है, हमारी book को जरूर से purchase कर सकते है so good luck and all the best तो book के लिए जरूर से हमें आप WhatsApp कर सकते है या फिर हमारी mobile application को download कर सकते है, good luck and all the best